लगातार किसान संगठनों और केंद्र सरकार के बीच जहाँ बातचीत का दौर जारी है, आज 11वें दौर की बैठक होनी है केंद्र सरकार और किसानों के बीच दोपहर दो बजे विज्ञान भवन में। लेकिन उससे पहले 26 जनवरी को किसान संगठनों ने यह ऐलान किया है कि वो दिल्ली के यानी बाहरी दिल्ली के आउटर रिंग रोड्स पर ट्रैक्टर रैली निकालना चाहते हैं, जिसको लेकर दिल्ली पुलिस के अधिकारियों के साथ किसान संगठनों की बैठक चल रही है। उधर सुप्रीम कोर्ट में भी ट्रैक्टर रैली को लेकर आज सुनवाई होनी है। तो इस तमाम आ, आ, मुद्दों पर आ, क्या कुछ ताजा अपडेट है, क्या जानकारी हमें मिल सकती है, इसके लिए हम रुख करते हैं। हमारे सहयोगी वरुण गोयल हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आ, जी वरुण, आ, कुछ देर पहले हमने जब आपसे बात की थी तो किसान नेताओं से भी आपने बात की, तो आ, क्या कुछ मीटिंग में चल रहा है, क्या अभी भी मीटिंग चल रही है, किस तरह की जानकारी है, क्या अपडेट है आपके पास?
जी, दो अपडेट हम दर्शकों को दे देते हैं। पहला अपडेट ये है कि जो बड़े, जो प्रमुख किसान नेता हैं जिनके साथ कल भी बैठक हुई थी पुलिस के अधिकारियों की, वो बैठक अभी विज्ञान भवन की एनेक्सी में चल रही है। विज्ञान भवन की एनेक्सी में वो बैठक चल रही है। दूसरा अपडेट ये है कि जो बाकी किसान नेता हैं, क्योंकि 40 किसान जत्थेबंदियों के नेता यहाँ पर आते हैं बात करने के लिए, तो जो दूसरे किसान नेता हैं वो बसों में सिंघू बॉर्डर से रवाना हो गए हैं। उनकी जो प्रस्तावित बैठक है वो दो बजे होनी है सरकार के साथ। और इसी विज्ञान भवन की दूसरी साइड विज्ञान भवन की एनेक्सी है, उस एनेक्सी में इस वक्त बैठक चल रही है जो प्रमुख किसान नेता हैं उनकी और दिल्ली पुलिस के अधिकारियों के बीच। बूटा सिंह बुर्जगिल किसान नेता के जरिए बड़ी खबर हमें ये पता लगी कि पुलिस की ओर से ये प्रस्ताव दिया गया था कि जो केएमपी एक्सप्रेसवे है, ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे, जिस पर कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे, जिस पर पहले किसानों ने ट्रैक्टर रैली निकाली थी, वो उस पर ट्रैक्टर रैली निकाल लें, ये प्रस्ताव पुलिस की ओर से दिया गया था। लेकिन उस पर फिलहाल आज की मीटिंग के बाद ये कोई फैसला तय होगा। लेकिन जो किसान नेताओं को आपने अभी सुना होगा, जो साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि हम दिल्ली में ही ट्रैक्टर रैली निकालेंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि कोर्ट में जो आज सुनवाई होनी है, मैटर नंबर 18-19 जो है किसानों का वो लिस्टेड है, लेकिन आखिरी जानकारी जो हमारे पास आई वो ये थी कि 14 नंबर तक मामला सुन लिया गया है, यानी कि कभी भी अगली थोड़ी देर में कोर्ट में सुनवाई शुरू होने जा रही है, क्योंकि 14 नंबर तक मामला सुन लिया गया और 18-19 लगा हुआ है, यानी थोड़ी देर में ये जो मैटर है ये सुना जाएगा और बड़ी महत्वपूर्ण ये, ये, ये सुनवाई होने जा रही है, इस पर हमारी नज़र रहेगी। और जैसा कि हमने आपको जानकारी दी कि जो सरकार से प्रस्तावित बातचीत है दो बजे की, उसके लिए आ, निकल चुके हैं सिंघू बॉर्डर से किसान, वो बसों में रवाना हो चुके हैं। तो ये फिलहाल सारा अपडेट है।
बिल्कुल वरुण, जो इस वक्त पुलिस अधिकारियों के साथ किसान संगठनों की बातचीत चल रही है, अगर उसकी बात हम करें तो जैसे कि किसान नेताओं ने कहा, हमने सुना कुछ देर पहले आपने उनसे बात की कि दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, अगर इस तरह की जिद रही, इस तरह की मांग रही तो कहीं ना कहीं पेच फिर से फंस सकता है।
देखिए, इसमें इसमें सबसे बड़ी बात रहेगी कि जो कोर्ट में आज हियरिंग होने जा रही है थोड़ी देर में, कोर्ट इस पूरे मामले में क्या कुछ कहता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण रहने वाला है खुशबू, क्योंकि
जी। जी वरुण, तो
करना दिल्ली पुलिस के अधिकार क्षेत्र में आता है, कितने लोग आएंगे। जी जी जी
जी बोलिए वरुण, आपकी आवाज नहीं आ रही थी बीच में, लेकिन अब हम आपको सुन पा रहे हैं, आप पूरी कर सकते हैं अपनी बात।
जी जी हम्म हाँ, तो जी, तो सवाल यही था कि आ, कोर्ट ने जो पिछली बार ये संकेत दिए थे कि कितने लोग आएंगे और कितने नहीं आएंगे, कौन आएगा कौन नहीं आएगा, ये तय करना पुलिस के अधिकार क्षेत्र में आता है।
जी
और ये भी कोर्ट ने कहा था कि क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को हमें ये बताने की ज़रूरत है कि उसके पास क्या अधिकार हैं, क्या उसकी शक्तियां हैं, यानी कि संकेत साफ थे। अब इसमें कोर्ट आज क्या कुछ सुनवाई करता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो उसके बाद कोई, मुझे लगता है, किसी कंक्लूसिव रास्ते पर पहुंचा जाएगा। लेकिन किसानों ने ये साफ कर दिया है कि वो किसी भी तरह का टकराव नहीं चाहते हैं, कोई कन्फ्रंटेशन नहीं चाहते हैं छब्बीस तारीख को। हाँ, ये ज़रूर है कि ये किसानों का सबसे बड़ा प्रोग्राम है, इसको लेकर तैयारियां बहुत ज़्यादा हैं किसानों की, इसलिए वो चाहते हैं कि ये कार्यक्रम किसी भी सूरत में हो। लेकिन उन्होंने ये साफ कर दिया है कि सरकार के साथ टकराव की उनकी कोई मंशा नहीं है। इसलिए उन्होंने ये भी कहा कि वो आउटर दिल्ली के क्षेत्र में ये करना चाहते हैं, चाहे वो मुकरबा चौक हो, बुराड़ी हो, मुनीर का हो, ये रास्ता, ये रूट उन्होंने तय किया, क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि ये जो नई दिल्ली का इलाका है जहाँ छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस को लेकर इतनी तैयारियां रहती हैं, ये पहले से धारा एक सौ चवालीस लगी होगी, तो यहाँ पर तो ये संभावनाएं नहीं है। ऐसे में किसानों ने एक चीज़ स्पष्ट कर दी है कि टकराव की उनकी मंशा नहीं है, लेकिन ये कार्यक्रम उनका बड़ा कार्यक्रम, तय कार्यक्रम जिसकी तैयारी बहुत वक्त से कर रहे हैं, इस कार्यक्रम को हर, हर हाल में करना चाहते हैं। इसलिए आउटर दिल्ली का रूट उन्होंने एक प्रपोज तैयार किया, प्रस्ताव रखा। अब दिल्ली पुलिस के अधिकारियों के साथ उनकी क्या बातचीत होती है, क्या सहमति बनती है, ये एक बड़ा विषय है, क्योंकि मेर, मेरा अनुमान ये कहता है कि अगर परमिशन दी गई तो उसमें एक बहुत सीमित संख्या तय की जाएगी और किसान चाहते हैं कि जितने देश भर से उन्होंने ट्रैक्टर बुलाए हैं उन सबको शामिल किया जाए। ये एक मामला जो है यहाँ पर रहेगा, तो उस लिहाज से ये बड़ा महत्वपूर्ण है आज का दिन। और हम हम नज़र बनाए हुए हैं कि कोर्ट में क्या कुछ होता है और जो पुलिस के साथ बैठक के बाद किसान आएंगे तो वो क्या कुछ कहते हैं।
बिल्कुल वरुण, जो फैसला होगा वो तो अपनी जगह है, वो तो सर्वमान्य होगा ही, जो भी मीटिंग में बातचीत में हल निकलेगा। वरुण, लेकिन अगर ये अंदाजे की बात है, आप और हम सब अंदाजा ही लगा रहे हैं, अगर ट्रैक्टर रैली को इजाजत मिल जाती है तो पुलिस प्रशासन के लिए जिम्मेदारी भी बढ़ जाएगी, मुश्किलें भी बढ़ जाएंगी, क्योंकि एक तरफ तो गणतंत्र दिवस को लेकर तमाम सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता होनी बेहद जरूरी है, वहीं दूसरी तरफ पुलिस के तमाम इंतजाम अगर परमिशन मिल जाती है तो किसान संगठनों की ट्रैक्टर रैली के लिए भी चाहिए होगी। कितनी मुस्तैदी और कितनी जिम्मेदारी पुलिस की बढ़ सकती है?
देखिए, जी जी जी, इस देखिए, मैं मैं एक चीज़ तो ये कह सकता हूँ कि दिल्ली पुलिस ने इस विषय को अब गंभीरता से लिया है, जिस तरह से खुद सिंघू बॉर्डर पर जाकर एक बैठक, एक बातचीत की है और उसके बाद आज एक और बातचीत हो रही है और बड़े अधिकारियों के साथ बातचीत हो रही है। इसका मतलब पुलिस इस मामले में कोई रास्ता निकालना चाह रही है। देखिए, अगर इजाज़त मिली तो ये तय है कि संख्या सीमित होगी, ये तय है कि उसका रूट जो है वो एकदम ऐसा रखा जाएगा जो बाहरी हो, और ये भी अनुमान लगाया जा सकता है कि जब राजपथ का कार्यक्रम समाप्त हो जाएगा, संपन्न हो जाएगा, उसके बाद उसकी इजाज़त होगी अगर दी गई तो। और इसके अलावा जो कोशिश है, जो ये कहा गया कि eastern peripheral expressway, Kundli Manesar Palwal expressway पर आप निकाल लीजिए, उस पर मनाने पर कोई सहमति बन जाती है तब परेशानियां कम हो सकती हैं, क्योंकि उस एक्सप्रेसवे पर, क्योंकि पुलिस की, पुलिस ये भी समझाने की कोशिश कर सकती है कि इतनी बड़ी संख्या में ट्रैक्टर अगर दिल्ली में आए तो दिल्ली में फिर ट्रैफिक व्यवस्था, चाहे वो आउटर दिल्ली का कोई भी रूट हो, दिल्ली हमेशा यहाँ पर ट्रैफिक हैवी रहता है, तो ऐसे में दिल्ली में बहुत बड़ी समस्या पैदा हो जाएगी। और ये सुनिश्चित करना कि सब कुछ शांतिपूर्ण तरीके से रहे। देखिए, जो कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस वे है, उससे हमने भी ग्राउंड रिपोर्ट की थी जब वहाँ ट्रैक्टर रैली निकली थी, आ, किसानों के साथ हम ट्रैक्टर पर भी बैठे थे और दूसरी गाड़ियों में बैठ के हमने पूरा जायजा लिया था, तो वो आबादी का क्षेत्र नहीं है, तो वहाँ उतनी समस्या नहीं थी। दिल्ली में देखिए चारों तरफ आबादी है, बिल्डिंगें हैं, घर हैं, सड़कों के चारों तरफ दुकानें और इस तरह की व्यवस्था है। तो हालांकि वो 26 जनवरी का दिन है, छुट्टी का दिन है, लेकिन फिर भी आ, समस्या हो सकती है। ऐसे में कोशिश यही रहेगी पुलिस की मनाने की कि जो एक्सप्रेस वे है उसका रूट उनको दिया जाए, उस पर वो कुछ कर पाएँ। लेकिन कुल मिलाकर सारी बातें जब बाहर आएंगी कि अंदर क्या कुछ रहा, तो वो बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा और उसी लिहाज से हम समझने की कोशिश करेंगे कि इस मीटिंग में क्या कुछ रहा। लेकिन किसान संगठन भी और पुलिस भी, दोनों की नजरें इस बैठक के साथ साथ कोर्ट की हियरिंग पर भी बनी हुई है कि कोर्ट इस पर क्या कुछ कहता है, कोर्ट क्या कुछ संकेत करता है। इसलिए अब से थोड़ी देर में जब कोर्ट में मामला शुरू होगा तो वहां पर भी ये समझना चाहेंगे कि आखिर क्या कोई कोर्ट डायरेक्शन देता है या फिर दिल्ली पुलिस को ये पर ये छोड़ देता है कि दिल्ली पुलिस इस पूरे मामले को संभाले, क्योंकि दिल्ली पुलिस के मार्फत जो एक याचिका दाखिल की गई थी कोर्ट में, उसमें कहा गया था कि इस रैली पर रोक लगनी चाहिए क्योंकि गणतंत्र दिवस में बाधा जैसी बातें उस वक्त आ रही थी। तब तब ये कहा गया था याचिका में, में कि प्रदर्शन के अधिकार के तहत देश को विश्व में शर्मसार करने की इजाज़त किसी को नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन अब किसानों ने साफ कर ही दिया है कि वो इस रूट पर ना, इस रास्ते पर कहीं नहीं आ रहे हैं। उन्होंने अपना एक अलग रास्ता भी बता दिया है। लेकिन कुल मिलाकर बैठक से कोई रास्ता निकले एक, और दूसरा कोर्ट इसमें कोई डायरेक्शन दे दो, दोनों बातों पर नजरें सबकी बनी हुई हैं।
बिल्कुल, नजरें सभी की बनी हुई हैं, नजरें उन किसान संगठनों की भी बनी होंगी जो दिल्ली की तरफ कूच करने की तैयारियां कर रहे हैं। वरुण, एक सवाल और ये कि लगातार सिर्फ पुरुष किसानों की बात नहीं की जाए, महिलाओं की भी बात की जाए, वो भी जोर शोर से दिल्ली कूच करो की तैयारी में हैं। हरियाणा की बात करें, पंजाब की बात करें, क्या कुछ इसको लेकर आप कहेंगे अपने दर्शकों से, आ, किस तरह की तैयारियों में वो लोग जुटे हैं? जी
देखिए, वो तस्वीरें हम लगातार दर्शकों को दिखाते हैं किसान संगठनों की या किसानों की आ, किस तरह की तैयारी है इस ट्रैक्टर मार्च को लेकर। लेकिन आज का विषय जो है वो बड़ा विषय है कि आ, दिल्ली में प्रवेश के लिए अनुमति सबसे बड़ी बात है और उसके बाद ही उस प्रश्नवाचक चिन्ह के आगे ही सब कुछ है। वो बाधा क्रॉस होगी तब सब कुछ हो पाएगा। लेकिन आ, उसके लिए अभी हमें ये देखना है कि सुप्रीम कोर्ट क्या डायरेक्शन देता है, हमें ये देखना है कि दिल्ली पुलिस के साथ क्या कोई सहमति बनती है। और जो बूटा सिंह बुर्जगिल ने जानकारी दी हमारे दर्शकों को कि केएमपी का जो सुझाया गया है प्रस्ताव, उस पर क्या कोई सहमति बनेगी, तो ये सारे विषय हैं और हमें भी ये समझना है कि आखिर इस पूरे मामले में आ, कोई रास्ता निकलता है नहीं निकलता। लेकिन जो सरकार के साथ बातचीत होनी है, ऐसा लग रहा है फिलहाल कि वो वाला विषय गौण हो गया है आज, या अभी तक हम ये कह सकते हैं। अभी चर्चा में बना हुआ है छब्बीस जनवरी का कार्यक्रम और उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई और उसको लेकर पुलिस के साथ बैठक।